नमस्ते दोस्तों, आप सभी का एक बार फिर से स्वागत है आपके अपने यूट्यूब चैनल में। फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगी कि pregnancy ke dauran relation आपको कब बनाना है, कब नहीं बनाना है, कौन सी प्रॉब्लम हो जाती है तब आपको बिल्कुल ही रिलेशनशिप नहीं बनाना है। तो ये सारी चीज़ें बहुत ज़्यादा pregnancy ke dauran महिलाओं के चलती रहती हैं दिमाग में बातें, और जिसका उनको समाधान पता नहीं होता है। देखिए फ्रेंड्स, सबसे पहले हम बात करेंगे कि relation बनाने के फ़ायदे कौन-कौन से होते हैं। सबसे पहला बेनिफिट ये होता है कि जब आपकी pregnancy होती है तब शरीर के अंदर ब्लड का सर्कुलेशन सही से होना बहुत ज़रूरी होता है, जो कि जब आप relation बनाती हैं तो बहुत ही अच्छे से होता है, जिसकी वजह से बच्चे के, अ, शरीर के पास या बच्चे के डेवलपमेंट एरिया पे बहुत ही अच्छे से बच्चे तक ऑक्सीजन पहुंचाने में शरीर को हेल्प मिल जाती है, क्योंकि आपका ब्लड का सर्कुलेशन अच्छे से हो रहा है। इसी के साथ साथ फ्रेंड्स, जब आप relation मेंटेन करते हैं तो आपके जितने भी टेंशन होते हैं वो सब दूर हो जाते हैं। जो एक तनाव होता है महिलाओं के हमेशा दिमाग में बहुत सारी बातें चलती रहती हैं pregnancy ke dauran, तो ऐसी जो भी परेशानी होती है दिमाग से वो कुछ हद तक आपको रिलैक्स पहुंचा सकती हैं, दूर हो सकती हैं, और इस समय आप अंदर से काफ़ी ज़्यादा खुशी का एहसास करती हैं। तो ये आपके लिए बहुत अच्छा होता है, आपके हार्मोन्स को व्यवस्थित रखने के लिए और भी ज़्यादा अच्छा होता है। इसीलिए pregnancy ke dauran relation आप बना सकती हैं। साथ ही साथ pregnancy ke dauran अगर आप relation काफ़ी वक्त तक नहीं बनाते हैं तो आपके आपस में बॉन्डिंग भी बिगड़ती जाती है। तो आप अगर pre-, pregnancy ke dauran relationship मेंटेन करते हैं तो आपकी आपस में जो बॉन्डिंग होती है हस्बैंड वाइफ की वो अच्छी होती है, मेंटेन रहती है। तो आपको relation मेंटेन करना आपके ऊपर डिपेंड करता है, जब आप चाहें कर सकते हैं। बट फ्रेंड्स, बहुत सारी महिलाओं को लगता है कि relation मेंटेन करने से बच्चे को दिक्कत हो सकती है, चोट पहुंच सकती है, बच्चा, अ, को किसी भी प्रकार का नुकसान हो सकता है। तो मैं आपको बताऊं फ्रेंड्स, pregnancy का जो पहला, दूसरा, तीसरा महीना है ये बहुत ज़्यादा कॉम्प्लिकेटेड होता है। इस समय बच्चे का डेवलपमेंट बहुत तेज़ी से होता है, तो शरीर के अंदर बहुत सारे चेंजेस होते रहते हैं। तो इस दौरान डॉक्टर भी ये सजेस्ट करते हैं कि आपको अवॉइड करना चाहिए रिलेशनशिप, बिकॉज इस समय मिसकैरेज के चांस बहुत ज़्यादा होते हैं इस वजह से। लेकिन जो आगे के तीन महीने होते हैं, जिसको सेकेंड ट्राइमेस्टर कहा जाता है, जो तीसरे महीने के बाद चालू होता है, चौथा, पांचवा, छठा महीना, तो ये बहुत सेफ जोन में होता है। इस समय आपका बेबी बम्प भी बहुत ज़्यादा नहीं निकलता है। अगर आपको किसी भी प्रकार की असुविधा नहीं होती relation बनाने में तो आप इस दौरान relation बना सकते हैं, और ये आपकी डिलीवरी में भी बहुत हेल्प करता है। लेकिन फ्रेंड्स, कब आपको relation नहीं बनाना चाहिए? सो फ्रेंड्स, अगर आपको ट्विंस बेबी है या फिर आपकी पहले डिलीवरी समय से पहले हो चुकी है, आपके मेडिकल हिस्ट्री में किसी भी प्रकार की एबनॉर्मेलिटी सामने आई है, या फिर आपको relation बनाने के समय काफ़ी ज़्यादा पेन होता है, आपको किसी भी प्रकार का इन्फेक्शन है, जैसे यूटीआई इन्फेक्शन pregnancy ke dauran बहुत कॉमन होता है, जैसे यूरिनरी ट्रैक्ट इन्फेक्शन के नाम से जानते हैं, या फिर ईस्ट इन्फेक्शन है या फिर बहुत ज़्यादा हाईली डिस्चार्ज आते हैं, तो ऐसे कंडीशन में relation को बंद कर देना चाहिए, क्योंकि ये इन्फेक्शन ट्रांसफ़र हो सकता है पार्टनर के पास भी। तो इसलिए इस दौरान थोड़ा सा आपको संभल जाना चाहिए। बाकी आपके डॉक्टर से भी इस विषय में खुल के बात करना चाहिए, क्योंकि उनको आपके शरीर की पूरी जानकारी है कि क्या आपकी किस हद तक शरीर की क्षमता है या फिर कोई दिक्कत तो नहीं है आपके साथ। तो डॉक्टर से भी इस बारे में अच्छे से बात करना चाहिए, वो आपको और भी अच्छे से गाइड करेंगे। और साथ ही साथ फ्रेंड्स, मैं आपको बता दूं कि अगर कोई दिक्कत नहीं है, कोई परेशानी नहीं है, सारे रिपोर्ट्स रेगुलर हैं, नॉर्मल है, कोई भी आपको भी दिक्कत नहीं होती रिलेशनशिप में, तो फिर relation मेंटेन करने में परेशानी कभी भी नहीं होती है। आप फ्रिक्वेंटली अपने लाइफ स्टाइल को जैसे रखना चाहें वैसे मेंटेन कर सकते हैं। I really hope ये छोटी सी वीडियो आपके बेहद इंफॉर्मेशन से भरी हुई थी, बहुत ज़्यादा आपको नॉलेज मिली होगी। और अगर कोई भी सवाल है या फिर डाउट है तो आप नीचे कमेंट सेक्शन में मुझसे फ्रिक्वेंटली पूछ सकती हैं, मैं ज़रूर कोशिश करूँगी जल्द से जल्द उसके आंसर देने के लिए। इसी के साथ साथ अगर आपने अभी तक चैनल को Subscribe नहीं किया तो मेक श्योर Subscribe कर लीजिए, बेल नोटिफिकेशन ऑन करिए, ताकि ऐसे बहुत सारे वीडियोस जो डेली आते हैं उसकी जानकारी आपको सबसे पहले मिल जाए। इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर और लाइक करना बिल्कुल भी ना भूलें। फिर से मिलूंगी नेक्स्ट वीडियो में एक नए टॉपिक के साथ। अपना पूरा ध्यान रखिए, खुश रहिए, स्वस्थ रहिए, सुरक्षित रहिए। Be positive friends. Thanks for watching.